नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
थोक बाजार में खाद्य तेलों, दालों, चीनी में टिकाऊ, गेहूं गुड़ मजबूत। अमेजॉन फ्लिपकार्ट की बड़ी मुश्किलें, दोनों कंपनियों के खिलाफ जारी रहेगी सीसीआई जांच।
विदेशों में खाद्य तेलों में मजबूती के बीच दिल्ली थोक बाजार में शुक्रवार को इनके दाम स्थिर रहे। खाद्य तेलों के साथ दालों और चीनी के दाम भी टिके रहे, जबकि गेहूं और गुड़ के भाव चढ़ गए हैं।
वैश्विक स्तर पर मलेशिया के बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में पाम ऑयल का अक्टूबर वायदा 119 रेटिंग उछलकर 4240 रेटिंग प्रति टन पर पहुंच गया। दिसंबर का अमेरिकी सोया तेल वायदा भी शून्य दशमलव बारह सेंट चढ़कर बासठ दशमलव शून्य आठ सेंट प्रति पौंड पर बोला गया। स्थानीय बाजार में सुस्त कारोबार के कारण खाद्य तेलों के दाम स्थिर रहे। सरसों तेल, सोया तेल, मूंगफली तेल, सूरजमुखी, पाम ऑयल और वनस्पति के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ है। चीनी के दाम गत दिवस के स्तर पर पड़े रहे। कम आपूर्ति के बीच गुड़ पचास रुपए प्रति क्विंटल महंगा हो गया है। आवक और उठाव में संतुलन से मसूर दाल, उड़द दाल, मूंग दाल, चना दाल और अरहर दाल के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ है। Bureau report, BCN news.
Karnataka high court ने कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी सीसीआई जांच के खिलाफ वाले मामले में अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की याचिका को खारिज कर दिया है।
याचिका में पिछले फैसले को रद्द करने की मांग की गई थी, जिसमें हाईकोर्ट ने फ्लिपकार्ट सीसीआई जांच के खिलाफ रिट याचिका खारिज कर दिया था। मामले की सुनवाई शुक्रवार को हुई। Confederation of all India traders और दिल्ली व्यापार महासंघ ने अमेजॉन इंडिया और फ्लिपकार्ट पर ग्राहकों को ज्यादा डिस्काउंट देने और कुछ सेलर्स को लाभ पहुंचाने का आरोप लगाया था। इन आरोपों के बाद ही सीसीआई ने जनवरी 2020 में अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की जांच का आदेश दिया था। इसमें कहा गया था कि कंपटीशन एक्ट 2002 के सेक्शन 26 वन के तहत जांच करने के लिए प्रथम दृष्टया सभी सबूत मौजूद है। Bureau report, BCN news.
देश का विदेशी मुद्रा भंडार 16 जुलाई 2021 को समाप्त सप्ताह में तिरासी करोड़ पाँच लाख डॉलर बढ़कर छह सौ बारह दशमलव तिहत्तर अरब डॉलर की रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया।
भारतीय रिजर्व बैंक के आंकड़े के मुताबिक 9 जुलाई को समाप्त इससे पिछले सप्ताह में विदेशी मुद्रा भंडार में एक दशमलव आठ सौ तिरासी अरब डॉलर बढ़कर छह सौ ग्यारह दशमलव आठ सौ पंचानवे अरब डॉलर हो गया था। रिजर्व बैंक के साप्ताहिक आंकड़े के मुताबिक समीक्षाधीन सप्ताह में विदेशी मुद्रा भंडार में वृद्धि की वजह विदेशी मुद्रा संपत्तियों में हुई बढ़ोतरी है, जो समग्र भंडार का प्रमुख घटक है।
इस दौरान एफसीए छियालीस दशमलव तीन करोड़ डॉलर की वृद्धि के साथ पाँच सौ अड़सठ दशमलव सात सौ चौरासी अरब डॉलर हो गया। ब्यूरो रिपोर्ट, बीसीएन न्यूज़।
घरेलू शेयर बाजारों की तेजी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल में नरमी से आज अंतरबैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया छह पैसे मजबूत हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर चौरात्तर दशमलव चालीस रुपए का बिका।
भारतीय मुद्रा तीन दिन में 48 पैसे चढ़ी। गुरुवार को यह 15 पैसे की तेजी के साथ चौरात्तर दशमलव छियालीस रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुई थी। रुपए पर आज शुरू में दबाव रहा, लेकिन बाद में इसने वापसी की है। यह नौ पैसे की गिरावट के साथ चौरात्तर दशमलव पचपन रुपए प्रति डॉलर पर खुला और चौरात्तर दशमलव अट्ठावन रुपए प्रति डॉलर तक कमजोर हुआ है। बाद में घरेलू शेयर बाजार में रही तेजी से मुद्रा बाजार में भी धारणा मजबूत हुई। कारोबार के दौरान चौरात्तर दशमलव अड़तीस रुपए प्रति डॉलर तक मजबूत होने के बाद रुपया गत दिवस की तुलना में छह पैसे ऊपर चौरात्तर दशमलव चालीस रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुआ। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल का भाव चौथाई फीसदी टूटने से भी रुपए को समर्थन मिला। Bureau report, BCN news.
Share बाजारों में शुक्रवार को लगातार दूसरे दिन तेजी रही है। बैंक, एफएमसीजी और दवा कंपनियों के शेयरों में मजबूती के साथ बीएसई सेंसेक्स 138 अंक बढ़त में रहा।
हालांकि कोविड 19 के डेल्टा संक्रमण के बढ़ते मामलों को लेकर चिंता के साथ सप्ताह के दौरान इसमें गिरावट रही। उतार चढ़ाव भरे कारोबार से बाहर निकलते हुए सेंसेक्स एक सौ अड़तालीस दशमलव उनसठ अंक मजबूत होकर बावन हजार नौ सौ पचहत्तर दशमलव अस्सी अंक पर बंद हुआ। निफ्टी बत्तीस अंक मजबूत होकर पंद्रह हजार आठ सौ छप्पन दशमलव शून्य पाँच अंक पर बंद हुआ है। सेंसेक्स के शेयरों में L and T, H U L, Reliance Industries, N T P C, Asian Paints और एच डी एफ सी बैंक समेत अन्य शेयरों में एक दशमलव अस्सी प्रतिशत तक की गिरावट रही। सप्ताह के दौरान सेंसेक्स एक सौ चौसठ दशमलव छब्बीस अंक यानी शून्य दशमलव तीस प्रतिशत नीचे आया, जबकि निफ्टी सड़सठ दशमलव पाँच अंक यानी शून्य दशमलव बयालीस प्रतिशत टूटा। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
थोक बाजार में खाद्य तेलों, दालों, चीनी में टिकाऊ, गेहूं गुड़ मजबूत। अमेजॉन फ्लिपकार्ट की बड़ी मुश्किलें, दोनों कंपनियों के खिलाफ जारी रहेगी सीसीआई जांच।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।